वाईटीबीएन्स की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों YTBHARAT के एक और snowfall prediction वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं snowfall prediction करने वाला हूं मार्च एक से लेकर के दस के बीच में। और दोस्तों एक बात ध्यान से आप जान लीजिए, अगर आप स्नोफॉल को लाइव देखना चाहते हैं तो ये आपके पास लास्ट मौका होने वाला है, क्योंकि मार्च के अंदर लगभग पहली से लेकर दस तारीख के बीच में ही स्नोफॉल पड़ती है। उसके बाद बहुत कम चांसेस होते हैं कि मार्च में आपको कभी कभार हल्की फुल्की स्नोफॉल देखने को मिल जाए। इसीलिए आपके पास ये लास्ट मौका है। अगर आप कश्मीर में जैसे गुलमर्ग और सोनमर्ग में स्नोफॉल देखना चाहते हैं, मनाली में देखना चाहते हैं Solang Valley, हमटा पास या अटल टनल पे, औली में देखना चाहते हैं, तो इसके लिए आप भी रेडी हो जाइए। इस साल अभी के हाफ ईयर के लिए ये आपके पास लास्ट चांस होने वाला है। लाइव देखनी है तो तैयारी कर लीजिए। आइए दोस्तों अब snowfall prediction पे आ जाते हैं, एक एक करके आपको बताता हूं। उससे पहले जो लास्ट snowfall prediction किया था मैंने फेब के एंड का, चौबीस से लेके सत्ताईस के बीच में स्नोफॉल पड़ेगी कश्मीर में, मनाली के अंदर, वो बिल्कुल सटीक साबित हुआ। और हमेशा की तरह जैसे YTBHARAT के snowfall prediction हमेशा सही साबित होते हैं, आप लोग उसको देख करके जाते हैं, बिलीव करते हैं और सक्सेसफुली आप विजिट करके आते हैं स्नोफॉल को लाइव देख करके। उसी तरह से इस बार भी उम्मीद है कि लगभग लगभग पचानवे से लेकर के निन्यानवे परसेंट तक का सक्सेस रेट होने वाला है। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले भारत के स्वर्ग कश्मीर आपको बताता हूं कब कब स्नोफॉल होने के चांसेस बन रहे हैं। दोस्तों कश्मीर के गुलमर्ग और सोनमर्ग में मार्च एक से दस के बीच में सात और आठ मार्च को स्नोफॉल के सबसे ज्यादा चांसेस बन रहे हैं। तो आप अगर जा रहे हैं कश्मीर तो गुलमर्ग सोनमर्ग जरूर जाइएगा। अब चलते हैं मनाली के अंदर। मनाली में एक चीज और बताता हूं आपको साथ में ऐड करके, आपको आज रेन का भी थोड़ा सा प्रेडिक्शन बता रहा हूं, क्योंकि रेन भी मैटर करती है जब आप कहीं पर जाते हैं, रेन से भी इशू हो सकता है। इसलिए चार मार्च को रेन होने की संभावना बन रही है मनाली में, और सात और आठ सेम कश्मीर के तर्ज पर यहां पर स्नोफॉल होने की मैक्सिमम संभावना है। लेकिन हो सकता है ये अपर साइड में हो, लोअर साइड में Solang Valley में लगभग स्नोफॉल होने के चांसेस अभी अस्सी परसेंट तक बने हुए हैं, लेकिन हमटा पास और अटल टनल के पास तो स्नोफॉल होगी ही होगी। अब चलते हैं वापस आ जाते हैं धर्मशाला और डलहौजी में। तो धर्मशाला डलहौजी में स्नोफॉल एक से दस मार्च के बीच में नहीं है, लेकिन आपको तूफानी बारिश होने की बहुत ज्यादा संभावना है सात से आठ मार्च के बीच में, तो उसका ध्यान रख करके आप जाइएगा। अब आ जाते हैं वापस शिमला, हिमाचल प्रदेश की राजधानी, एक से दस मार्च के बीच में सात और आठ तारीख को रेनफॉल होने की मैक्सिमम संभावना बनी हुई है।
तो इस चीज को आप ध्यान में रख के रखे जाइएगा। एक से दस मार्च के बीच में सात आठ को शिमला में भी स्नोफॉल नहीं है, लेकिन रेनफॉल होने की संभावना बनी हुई है। अब चलते हैं दोस्तों औली उत्तराखंड की ओर। सात से आठ मार्च को सेम वही रेनफॉल होने की संभावना है एक से दस मार्च के बीच में। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा, चाहे वो कश्मीर का गुलमर्ग सोनमर्ग हो, मनाली हो, शिमला हो, औली हो, धर्मशाला हो, इनमें मार्च के एक से दस के बीच में सात आठ में डिस्टरबेंस बन रहा है, लेकिन कश्मीर और मनाली में ही स्नोफॉल की संभावना है। तैयारी कर लीजिए और हो करके आइए लाइव स्नोफॉल देख करके, क्योंकि शायद अब बाकी जो स्नोफॉल है वो आपको इस ईयर के दिसंबर और जनवरी में ही देखने को मिलेगी अगर आपने चांसेस छोड़ दिया। उम्मीद करता हूं इसी तरह के बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो आगे भी देखने के लिए आपने YTBHARAT को जरूर सब्सक्राइब कर लिया होगा, और अगर पहली बार आप देख रहे हैं चैनल को तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें, साथ ही में लगे बेल आइकन को दबाएं, ऑल को सेलेक्ट करें ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन भी सबसे पहले फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती रहे। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, क्योंकि इतनी मेहनत करके हमारी टीम आपके लिए ये फुटेज, ये लाइव अपडेट लेकर के आती है, तो आपके थोड़े से लाइक करने से उनका मनोबल और हमारा मनोबल बहुत बढ़ जाता है। मिलते हैं YTBHARAT के तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।
सब्सक्राइब कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री में।